Hello students, welcome to my YouTube channel Buniyad-e-Urdu. Students, आज हम JK board class 10th session 2024 के लिए उर्दू के एक पेपर को सॉल्व करेंगे। बच्चों याद रहे, आपका फाइनल पेपर बिल्कुल इसी पेपर की तरह होगा, बिल्कुल इसी पैटर्न में होगा, ठीक है। तो आप इस पेपर को माइंड में रखकर तैयारी करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखें, पहला सवाल है, दर्ज ज़ैल गैर दरसी इबारत को गौर से पढ़ें और इसके आखिर पर दी गई खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से भरें। देखिए, आप इस इबारत को अच्छे से पढ़ें, ठीक है। अब पहले नंबर पर क्या फिलअप है कि सिगरेट पीने से डैश होता है, तो यहाँ पर आएगा, देखिए, सिगरेट पीने से कैंसर होता है। सिगरेट पीना सेहत के लिए डैश होता है, तो सिगरेट पीना सेहत के लिए मुज़िर, मुज़िर, मुज़िर होता है। देखिए यहाँ पर मुज़िर यानी नुकसानदेह। तमाम मज़ाहिब डैश को बुरा कहते हैं, तो सिगरेट नोशी आएगा। सरकार ने डैश पर सिगरेट पीने पर पाबंदी लगाई है, तो यहाँ पर देखें अवामी जगहों पर, ठीक है, सिगरेट पीने पर पाबंदी लगाई है। तो डैश इस इकतिबास का मुनासिब उन्वान है, तो इसका आंसर आएगा सिगरेट नोशी, ठीक है। अब उसके बाद दूसरा सवाल देखें, दर्ज ज़ैल शेरी जुज़ को पढ़ें और इसके आखिर पर पूछे गए सवालात के जवाबात दीजिए। तो देखिए, ये एक शेरी बंद है। जितनी भी शेरी असनाफ हैं गज़ल के अलावा, आपने उनको अच्छे से पढ़ा होगा, ठीक है। मैंने सब पर वीडियोस बनाई हैं। अब आप इसको पहचानें कि ये किस सिन्फ से लिया गया है। सुनकर ज़बान से माँ की फरियाद दर्द खेज़, उस खस्ता जां के दिल पर चली गम की तेग तेज़, आलम ये था करीब की आंखें हों अश्करेज़। देखिए, अब सवाल क्या है, ये शेरी बंद किस सिन्फ का है, तो ये है नज़्म का, ठीक है। दूसरा है, ये शेरी बंद किस शायर का है, तो ये है चकबस्त का।
ठीक है, आपके सिलेबस में चकबस्त की नज़्म है रामायण का एक सीन, तो ये बंद उस नज़्म से लिया है। उसके बाद है हमको नाशाद देखकर कौन मर न जाए, तो इसका आंसर माँ है। यहाँ पर देखें, आखिरी मिसरे में देखें, नाशाद हमको देख के माँ और मर न जाए। उसके बाद ज़ब्त के मानी है, इस बंद में लफ्ज़ ज़ब्त आया है, तो ज़ब्त का मतलब है बर्दाश्त करना, बर्दाश्त। नाशाद की ज़िद है, नाशाद ज़िद कहते हैं ऑपोजिट को, तो नाशाद नाखुश को कहते हैं, तो इसकी ज़िद है शाद, शाद का मतलब खुश होता है। ठीक है, देखें अगला है दर्ज ज़ैल गैर दरसी इबारत को गौर से पढ़ें और इसके आखिर पर पूछे गए सवालात के जवाबात दीजिए। अब आप इस इक़्तिबास को भी अच्छे से पढ़ें। अब इस इक़्तिबास के आखिर पर सवाल क्या है कि समाजी ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए क्या करना ज़रूरी है। देखिए, इसका उसूलों पर अमल करना ज़रूरी है। हमारी ज़िंदगी के कुछ बुनियादी उसूल हैं, उन पर अमल करना ज़रूरी है। तालिब इल्म की ज़िंदगी में किस चीज़ का होना ज़रूरी है? तो देखिए, तालिब इल्म की ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त का होना ज़रूरी है। इंसानी ज़िंदगी का लाज़मी हिस्सा क्या है? तो इंसानी ज़िंदगी का लाज़मी हिस्सा भी नज़्म व ज़ब्त है। ठीक है, उसके बाद है बच्चे नज़्म व ज़ब्त का दर्स कहाँ से शुरू होता है? तो ये होता है ख़ानदान से। उसके बाद है बच्चे को नज़्म व ज़ब्त समझाना किसकी ज़िम्मेदारी है? तो ये हर एक वालिदैन की ज़िम्मेदारी है। क्लियर। उसके बाद है चौथा सवाल, दर्ज ज़ैल अल्फाज को जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनकी तज़कीर और ताज़ीज़ वाज़ेह हो जाए। अब देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा है, तज़कीर मुज़क्कर को कहते हैं, तानीस मुअन्नस को कहते हैं। अब यहाँ पर लफ्ज़ क्या है? दुनिया। दुनिया बहुत बड़ी है। ठीक है, दुनिया बहुत बड़ी है, तो बड़ी से वाज़ेह हुआ कि दुनिया जो है ये मुअन्नस है। ठीक है, आप आखिर में मुअन्नस लिखेंगे। उसके बाद है बारिश। बारिश हो रही है, तो यहाँ पर रही से वाज़ा हुआ, वाज़ेह हुआ कि ये भी मुअन्नस है। दुआ, मेरी दुआ कबूल हो गई, तो गई, गई से वाज़ेह हुआ कि दुआ भी मुअन्नस है। तो ये तीनों अल्फाज जो हैं ये मुअन्नस हैं। ठीक है, उसके बाद है दर्ज ज़ैल अल्फाज को जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनका वाहिद और जमा होना वाज़ेह हो जाए। अब देखिए, हुकूक, हुकूक हक की जमा है, राइट्स, हुकूक हक की जमा है, तो हुकूक यहाँ पर जमा है, ठीक है। तो हमारे बुनियादी हुकूक छः हैं। जुमला क्या बनाएंगे? हमारे बुनियादी, हमारे, देखियो देखो हमारे जो हैं ये ज़्यादा के लिए लगाया जाता है, हमारे बुनियादी हुकूक छः हैं, ठीक है। तो आप आखिर में लिख देंगे जमा। उसके बाद है आसार। आसार असर की जमा है, इम्पैक्ट जिसको हम कहते हैं, आसार असर की जमा है। तो मतलब आसार बहुत बुरे हैं, बुरे, बुरा नहीं बुरे, तो बुरे ज़्यादा के लिए है और साथ में हैं भी है, तो मतलब ये जुमला भी जमा है, ठीक है। आसार बहुत बुरे हैं। अब पांचवा देखें, दर्ज ज़ैल हुरूफ़ की तारीफ़ मिसालों के साथ करें। अब देखें, हुरूफ़ अत्फ़, वो हुरूफ़ जो दो कलमों को या दो जुमलों को आपस में मिलाने का काम करें, जैसे और, या वगैरह, ठीक है। उसके बाद है हुरूफ़ ताजुब, वो हुरूफ़ जो हैरानगी के मौके पर या ताजुब के मौके पर बोले जाएं, ठीक है। अब देखें छठा सवाल क्या है, हिदायत के मुताबिक जवाब लिखिए। वली बहुत ही काबिल तालिब इल्म है, इस जुमले में काबिल क्या है? तो यहाँ पर वली की खूबी को बताया जा रहा है, तो काबिल यहाँ पर सिफत है, क्लियर। उसके बाद है चोर भाग गए, इस जुमले में लफ्ज़ चोर क्या है? चोर भाग गए, तो इस जुमले में चोर फ़ाइल है जिन्होंने चोरी की है, ठीक है। तो चोर ने चोरी का काम किया है, तो यहाँ पर चोर जो हैं, सॉरी चोर जो हैं वो भागने का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो चोर यहाँ पर फ़ाइल आएगा। उसके बाद है रशीद ख़त लिख रहा है, यानी ख़त को लिखा जा रहा है, और जिस इस्म के साथ कुछ हो उसे मफ़ूल कहते हैं, तो इस जुमले में लफ्ज़ ख़त मफ़ूल है। दस अनार मतलूब हैं, इस जुमले में लफ्ज़ अनार क्या है? अब देखिए, जिसने मेरी वीडियो तरकीब नहवी की अच्छे से देखी होगी, या एक और वीडियो मैंने बनाई थी मुरक्कबात पर, जिन्होंने वो वीडियो देखी होगी वो इस सवाल को अच्छे से करेंगे। इस जुमले में लफ्ज़ अनार क्या है? पहले मैं आपको बता दूं कि दस अनार ये एक मुरक्कब है, और कौन सा मुरक्कब है?
मुरक्कब अददी। ठीक है, इस जुमले में लफ्ज़ अनार क्या है? यहाँ पर देखो दस जो है ये अदद है और अनार जो है मादूद है, तो यहाँ पर इसका आंसर मादूद आएगा। क्लियर। ये कलम अच्छा है, ये कलम, यहाँ पर भी ये एक मुरक्कब है। कौन सा मुरक्कब है? ये कलम मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इशारी। तो यहाँ पर मुरक्कब इशारी दो अल्फाज से बनता है, इशारा और मुशार इलैह। ठीक है, तो यहाँ पर इस जुमले में ये इशारा है और कलम मुशार इलैह है, तो कलम के बारे में पूछा है तो कलम यहाँ पर मुशार इलैह है। दर्ज ज़ैल मुहावरात में से दो के जुमले बनाइए। फूले न समाना, बहुत खुश होना। मैंने इन मुहावरों पर वीडियो बनाई है, आपको मैंने लिंक भी भेजे थे। फूले न समाना, बहुत खुश होना। इम्तिहान की कामयाबी पर राजू फूले नहीं समा रहा था। आग बगूला, आग बगूला होना, बहुत गुस्सा होना। फेल होने पर राजू के माँ बाप आग बगूला हो रहे थे। बेपरकी उड़ाना यानी गलत अफवाह उड़ाना। राजू की आदत है वो हमेशा बेपरकी उड़ाता रहता है। आठ आठ आंसू रोना। राजू की मौत पर उसके माँ बाप आठ आठ आंसू रो रहे थे। ठीक है, तो ये जुमले आप ऐसे बना सकते हैं। उसके बाद है दर्ज ज़ैल किसी एक जुमले की तरकीब नहवी करें। तो बिल्ली ने चूहे को पकड़ा, ये जुमला फ़ेलिया खबरिया है। ठीक है, तो मैंने आपको बताया है कैसे तरकीब नहवी करनी है। शबीर नादान है, ये है जुमला इसमिया खबरिया, जुमला इसमिया खबरिया। क्लियर। तो उसके बाद है दर्ज ज़ैल असनाफ में से किसी एक पर रोशनी डालिए। तो नावल, खाका, गज़ल, रुबाई मैंने आपको बताया है कौन कौन से आपको लर्न करने हैं। ठीक है, तो देखिए आप उनको अच्छे से लर्न करें, उनमें से ज़रूर आपको एग्ज़ाम में दो या तीन पूछे जाएंगे। उसके बाद है दर्ज ज़ैल असबाक में से किसी एक का खुलासा लिखिए। बोर के लड्डू, इबरत, खुशामद, किसी एक पर करना है आपको। उसके बाद है दर्ज ज़ैल अशार में से तीन की तशरीह बा हवाला शायर करें। मैंने आपको पहले चार शायरों की तशरीह लर्न करने के लिए कही है, गालिब, मीर, आतिश और शाद, और उनमें से आपको चार अशार ज़रूर पूछे जाएंगे। तो आपको अगर वो आएंगे तो एग्ज़ाम में आप आसानी से तीन की तशरीह कर सकते हैं। देखिए पहला शेर जो है ये मीर तकी मीर का है, मैंने इस पर वीडियो बनाई है। दूसरा शेर गालिब का है, उसके बाद तीसरा फ़ानी का है, इस पर भी वीडियो बनी है। ये शेर शाद का है। अगला शेर भी पांचवा जो है गालिब का है। तो मैंने हर एक शायर की गज़ल की तशरीह की है, आप देख सकते हैं उन वीडियोज़ को, ठीक है। उसके बाद देखें, दर्ज ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाब लिखिए। यहाँ पर मिस्टेक है, ये फोर मार्क्स के आएंगे, ठीक है। दर्ज ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाबात लिखिए। देखिए पहला क्या है, शहर आशोब से क्या मुराद है? तो शहर आशोब उस नज़्म को कहते हैं जिसमें किसी तारीख़ी शहर की तबाही व बर्बादी का ज़िक्र हो, ठीक है। दुनिया में कौन लोग नरमी और तवाज़ो इख्तियार करते हैं? तो दुनिया में वही लोग नरमी और तवाज़ो इख्तियार करते हैं जिनके दिल में आजिज़ी आजिज़ी होती है और जिन्हें खुदा एक आला मकाम जो है अता करता है। किसी एक अदीब या शायर की हालात ज़िंदगी पर नोट लिखिए। मीर तकी मीर, प्रेमचंद, शाद अज़ीमाबादी है, चकबस्त है, ठीक है। तो मैंने आपको कहा है कौन कौन से आपको लर्न करने हैं, आप वो अच्छे से लर्न करें, ज़रूर आपको एग्ज़ाम में दो या तीन पूछे जाएंगे। यहाँ पर ख़त है, अपने छोटे भाई के नाम ख़त लिखिए जिसमें उसे पढ़ाई के साथ साथ खेल कूद में हिस्सा लेने की हिस्सा लेने की तलकीन की गई हो। या तो आपको ये ख़त करना है या आपको ये दरख्वास्त करनी है, डिस्चार्ज अपने स्कूल प्रिंसिपल के नाम डिस्चार्ज सर्टिफिकेट जारी करने की दरख्वास्त तहरीर करें। उसके बाद है किसी एक उन्वान पर मुकम्मल मजमून लिखिए। आपको 200 अल्फाज तक ये मजमून जो है लिखना है। वक्त की पाबंदी, मोबाइल फ़ोन के फ़ायदे है, मेरा पसंदीदा शायर। देखिए मेरा पसंदीदा शायर, मेरा पसंदीदा शायर में आप किसी भी शायर की हालात ज़िंदगी लिख सकते हैं, जैसे मीर है, गालिब है, अगर एग्ज़ाम में आया तो, ठीक है, बहुत इजी है। उसके बाद है दर्ज ज़ैल दरसी सवालात के जवाबात लिखिए। ये सवाल जो आपके नसरी असबाक हैं उनसे हैं। कौमी इत्तिहाद के बारे में मौलाना हाली का क्या ख़याल था, ये सवाल लिया गया है खाका हाली से, ठीक है। तो इस पर भी वीडियो बनी है, आप देखें जाकर। लड़के के लिए गुड़िया का ख़रीदना क्यों ज़रूरी था, आसमान फूल और लहू से है। मिजाजदार बहू को बेवकूफ़ बनाने के लिए हजन ने क्या क्या किया, तो ये है, और मिजाजदार लुट गई से, ठीक है। तो आपका पेपर बिल्कुल ऐसा ही होगा, आप इसी पेपर को देखकर तैयारी करें, ठीक है। बच्चों वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।